दोस्तों 21 सदी में आटोमोटीव इंडस्ट्री में हमने जबर्दस तेजी देखी थी 2018 तक दोस्तों कई कंपनीज के वॉल्लियूम बढ़ने के कारण हमने बजार में भी जबर्दस तेजी देखी आपने पैसेंजर वीकल में मारूती कार का परफॉर्मंस देखा आपने टू आटो पार्ट्स में मधर संसुमी, मिंडा और कई कंपनिया परफॉर्म कर रही थी तो 2017-18 तक आटो में जबर्दस देजी थी दोस्तों 2008 की वहन कर मंदी में भी इंफेट आटो ने जबर्दस परफॉर्मंस दिया था क्यूंकि उनका सेल्स विल्कुल अफेक्टेट नहीं सबसे पहले 2008 के फॉल में भी आटो ही रिकवर हुआ और आटो की कंपनिया दोस्तों कमा के दे रही थी पर 2017-18 के बाद दोस्तों हमने आटो इंडस्ट्री के वॉल्यूम को डिकलाइन होते देखा दोस्तों वॉल्यूम के डिकलाइन होने के कारण कंपनिस की रखेंदी देखें टू विलर की लिडिंग कंपनी हीरो एक लंबे फॉल में पैसेंजर कार मारूती एक लंबे फॉल में कोमर्चल विकल डाटा मोटर लॉसेस करने लगी और लंबे फॉल में आटो पाट्स की कंपनियां करेक्शन में ये सब क्यों क्योंकि दोस्तों रिकवरी घाडियों की विकरी में देखी पिछला साल जो इंफेक खतम हुआ दोस्तों कई सेगमेंट में हमने वापस से 2018 को पार की ज्याना तर सेगमेंट में आप सुनोगे प्री कोविड लेवल पर आटो में हम देखेंगे 2017-18 के लेवल महतवक है क्योंकि उसके बाद गिरा दुनिया भर की आटो इंडेश्री में आई तो तिल लास्ट इयर आटो रिकवर होके वापस से 2018 के लेवल पे पहुँच चुका है तो सिधी बात है दोस्तों कई सेगमेंट होंगे कई कंपनिया होगी जिनके वॉल्यूम मैं सेल्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं प्रॉपर क 2018 के वॉल्यूम लेकिन टू विलर इंडेश्ट्री अभी भी दोस्तों 2018 के लेवल के नीचे था रिकावरी टू विलर में लेट आए तो यस दोस्तों टू विलर की कंपनिया और तो इंडेश्ट्री में आखिर पे चल तो लास्ट येर का क्लोजिंग किदर रहा दोस्तों 2018 क ल्याए वॉल्यूम के नीचे पर पैसेंज़र का और त्रिवीलर की वॉल्यूम 2018 को अल्रड इपार कर चुए थे तो दोस्तों टू विलर की यीडिंग कम्पनी हीरो आइसर अल्रडी करेक्शंस में थी पैसेंजर की कम्पनी जो सबसे डिंग है मारूती ब्रेक आउट दे किया दोस्तो lifetime high volumes दोस्तो ये दोनों ही segment में कमाल हुए है technological change के कारण आप देख रहे हैं दोस्तो नए नए models और EV कमाल कर रहा है right friends तो अब तक हमने auto देखा क्या हाल है latest दोस्तो एपरिल महिने के data federation के आ चुके है तो एपरिल महिने के data क्या कहते है पिछले साल जबरदस तेजी हमने majority of the segments में देखी दोस्तो एपरिल महिना लेके आया 27 टका का ये फ्स्रेंट 27 परसंट कगार का growth auto industry के लिए जो की एक शुरुआत में ही good news ऐस साल growth में support किसका है दोस्तो 33 परसंट growth आया है two wheeler में से तो two wheeler का growth शांदार रहा लेट रिकवर हुआ पर ये साल हमने आपको पहले से बता है था two wheeler में growth continue रहेगा और आप continuity एपरिल में तो देखी रहे है 33% is good growth three wheeler जहां पर पिछले साल शांदार growth था दोस्तो ये साल 9% का growth अभी भी continue है passenger vehicle में भी पिछले साल growth था अभी 16% का एपरिल में growth आया है दोस्तो पैसेंजर vehicle में भी एक बड़ा divergence निखा है जो छोटी गाडिया जो सस्ती गाडिया बिक्ती थी उसके बदले अब भारत में SUV की संख्या दुगने के करीब हो चुकिया दोस्तो SUV growth के लिए responsible है passenger vehicle में दोस्तो ट्रेक्टर्स का 1% growth रहा हाले कि ट्रेक्टर्स दोस्तो कोविड में भी affected नहीं हुए थे कोविड के दर्म्यान भी ट्रेक्टर में अच्छा growth था तो already high base है इस साल 1% growth commercial vehicle 2% growth दोस्तो positive sentiment क्या है auto के लिए stable crude price दोस्तो पेट्रोल डिजल के दाम बहुत चैदा बढ़त आते हुए देखा demand trigger हुई और दोस्तो आने वाली marriage season दोस्तो यह सारे ही ट्रिगर है positive auto के लिए साथ ही में दोस्तो नए नए models यह trigger करते हैं अच्छे sales को खास करके टूविलर और passenger वेकर चैलिंजिस क्या है दोस्तो election impact election के कारण कुछ volatility देख सकते financial constraint दोस्तो interest rate high चल रहे यह interest rate high होने पे दोस्तो EMI installment भी लोगों के high हाते हैं यह थोड़ा constraint है दोस्तो जैसे interest rate कम होंगे यह भी negative से positive trigger में तलवट हो जाएगा so two wheeler segment में खास जो ने 33% का growth देखा यहाँ पे hero का market share थोड़ा decrease हुआ है जो number one की लाड़ी है 31 तका का market share hero की इससे जाता है और second पे है Honda जिसका market share बढ़ा है TBS और बजाज के भी market share में improvement दिखी है और Ola जो leader है दोस्तो electric में अब महने के 30-30,000 गाड़िया दोस्तो बेचने लगा है यह बहुत अच्छी उनकी achievement है दोस्तो three wheeler का leader है बजाज auto clear king leader क्योंकि 38% के करीब market share अकेले बजाज auto का है second number का खिलाड़ी बहुत दूर है बजाज auto का market share तगड़ा होने के बावजूद भी increase हुआ है इस महने भी खास three wheeler को support कर रहा है EV segment और CNG segment दोस्तो commercial vehicle का king है Tata Motor 35% के market share के साथ उनका market share थोड़ा decrease हुआ है और M&M जो खिलाड़ी नंबर दो है commercial vehicle का market share इंप्रोग हुआ है फिर आती है बाद passenger vehicle की जहां पे EV, CNG, SUV यह सब बड़िया कमाल कर रहे है दोस्तो passenger vehicle में 40 तका के करीब का एक king size market share मारूती के पास है और April में भी SUV इतनी भीकने के बावजूद भी market share मारूती का increase हुआ है Hyundai दूसरे नंबर पे बरकरार रही और Tata Motor 3rd largest company थोड़ा market share उनका decrease हुआ है ट्रेक्टर्स में दोस्तो leader है महिंद्रा एन महिंद्रा महिंद्रा का market share खुद का और जो स्वराज उनी का डिवीजन है 40 तका जितना market share महिंद्रा का है दोस्तो leader है और उनका market share भी बरकरार है So friends this was all about your auto industry हमने volume को सुधरते देखा उसने तेची दी दोस्तों पिछले साल inflation था ये साल inflation नहीं है तो profit भी आपकी auto के बढ़िया बड़े उसने भी तेची दी Valuations अभी भी ये नहीं कह सकते है बहुत ज्यादा मैगे है पर last year lucrative थी ये साल lucrative नहीं है